हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel eduupdate. आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ फिर से एक नए कॉलेज का रिव्यू जो कि काफ़ी फेमस है ऑल ओवर। अगर हम महाराष्ट्र में बात करें तो ऑल ओवर इंडिया में भी बात करें तो भी काफ़ी ज़्यादा फेमस है। अगर हम लोग इस कॉलेज को अगर एडमिशन्स की बात करते हैं तो ये M B A C E T examinations के अंदर में आता है। महाराष्ट्र यूनिवर्सिटी का ये, ये जो मुंबई यूनिवर्सिटी है उस यूनिवर्सिटी के अंदर कॉलेज आता है। तो इस कॉलेज का नाम है चेतना कॉलेज। चेतना के बारे में आप हर कोई जानता ही होगा, जो भी M B A C E T का एग्ज़ाम देता है वो टॉप फाइव अगर कॉलेज की बात किया जाए तो उस टॉप फाइव की रैंकिंग में ये कॉलेज ज़रूर आता है। तो इस कॉलेज के अंदर एडमिशन्स लेना हर किसी का ड्रीम रहता है। सो अगर हम लोग बात करते हैं ऑल ओवर इंडिया में तो फिर ये टॉप रैंकिंग्स में नहीं आता, बट हाँ हम लोग अगर M A H C E T या M B A C E T exams देते हैं तो फिर हम लोग सोच सकते हैं कि जो हमारे top five colleges like J B I M S, then Welingkar, Sydenham, then Somaiya, so इस तरीके से जो भी लिस्ट है हमारी उसके अंदर में ये ज़रूर ये अपना स्टैंड कैरी करता है। और ये
टाइम हम लोग आज का रिव्यू शुरू करते हैं, तो चैनल को Subscribe करना मत भूलिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि आपको हमारे ऐसी अपकमिंग वीडियोस आते रहे।
सो कॉलेज का पूरा नाम है Chetana's Institute of Management and Research. ये बांद्रा ईस्ट मुंबई में लोकेटेड है और ये काफ़ी अच्छा लोकेशन है इस कॉलेज का। अगर हम लोग इसके कुछ Images देख लें तो ये काफ़ी ब्यूटीफुल कैंपस है और यहाँ पे आपको सारे ही टाइप की फैसिलिटीज़ मिल जाएंगी जो भी आप एक्सपेक्ट करते हो एक नॉर्मल से MBA colleges के अंदर में आप सोचते हो, वो सारी फैसिलिटीज़ यहाँ पे मिल जाएगी। हम लोग आगे चल के इसकी वेबसाइट में भी देख लेते हैं कि कौन-कौन सी फैसिलिटीज़ है यहाँ पे अवेलेबल। सो आप अगर हम लोग Images देखते हैं तो काफ़ी ब्यूटीफुल कैंपस है। तो चलते हैं डायरेक्टली कॉलेज की हम लोग ऑफिशियल वेबसाइट पे और आज का हमारा रिव्यू वहीं से हम लोग शुरू करते हैं। सो, इस कॉलेज में दो टाइप के कोर्सेज प्रोवाइड किए जाते हैं, एक एमएमएस कोर्स और एक पीएचडी कोर्स। सो एमएमएस आज का हमारा वीडियो स्पेसिफिकली एमएमएस के लिए है। सो फिर यहाँ पे देखिए बताया गया है कि जो एमएमएस कोर्स है यहाँ का वो affiliated to A I C T C है, A I C T E and ये मुंबई यूनिवर्सिटी के अंदर कॉलेज आता है। सो इसका जो करिकुलम है वो मुंबई यूनिवर्सिटी डिसाइड करता है, ना कि ये कॉलेज अपने आप से डिसाइड नहीं कर पाएगा। और उसके बाद में अगर हम लोग स्पेशलाइजेशन देख लेते हैं तो यहाँ पे finance, H R, then marketing, systems and operations. So ये यहाँ पे आईटी सिस्टम्स का भी आपको स्पेशलाइजेशन ऑप्ट कर सकते हो जो कि काफ़ी कम कॉलेजेस में होता है। सो, यहाँ पे सारे स्पेशलाइजेशन जो जो मेजर स्पेशलाइजेशन है वो सारे यहाँ पे अवेलेबल है। अगर हम लोग कुछ डाउन टू अर्थ में जाएंगे तो यहाँ पे आपको सारे, सारे जो भी लेटेस्ट में अपडेट आ चुके हैं डीटी और यूजीसी द्वारा वो सारे के यहाँ पे लिंक्स रिडायरेक्ट किए गए हैं। अगर हम लोग Admission Process की बात करें तो ये डीटी के कैप राउंड्स के थ्रू एडमिशन प्रोसीजर होती है। यहाँ पे ये जो हर साल जो कैप राउंड्स होते हैं M B A C E T examinations के बाद में उसके थ्रू यहाँ पे एडमिशन्स ली जाती है। यहाँ के इंटेक उसी के थ्रू फिल किए जाते हैं। इसमें से ट्वेंटी परसेंट जो इंटेक रहता है वो इंस्टीट्यूट लेवल सीट्स के लिए रहता है और बाकी के सारा रहता है वो एम बी सी टी के जो सीट्स रहता है उनके अंदर अंदर रहता है। बट यहाँ पे एक मेजर आता है कि चेतना कॉलेज पर्टिकुलरली 51% जो उनका सीट्स है वो सिंधी माइनॉरिटी के लिए देता है। सो सिंधी माइनॉरिटी के लिए यहाँ पे सिंधी माइनॉरिटी स्टूडेंट्स के लिए एक एडिड बेनिफिट है इस कॉलेज में। अगर आपको यहाँ पे एडमिशन लेना होगा तो आप माइनॉरिटी कोटा में यहाँ पे आराम से एडमिशन ले सकते हो। और अगर हम लोग fees की बात की जाए तो fees काफ़ी नॉमिनल सी फीसेस है as compare to other colleges in Mumbai. So फिर अगर यहाँ पे fees की बात करें किया जाए तो ये कुछ one lakh eighty one thousand for open category आ जाता है और रिजर्व कैटेगरी के लिए तो काफ़ी कम है यहाँ पे fees. उल्टा यहाँ पे रिजर्व कैटेगरी को अच्छा खासा स्कॉलरशिप मिला जाता है जस्ट because ये मुंबई यूनिवर्सिटी के अंदर आता है। सो गवर्नमेंट्स के नॉर्म्स फॉलो होते हैं और फिर जो रिजर्व कैटेगरीज में आते हैं उन स्टूडेंट्स को यहाँ पे फी, आ, fees थोड़ा कम होता है, काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है और कुछ थाउजेंड्स में ही होता है। और उसके बाद में उन्हें एडेड एडवांटेज ये होता है कि उन्हें अच्छी खासी स्कॉलरशिप मिल जाती है। साथ ही साथ अगर ओपन कैटेगरी के लिए देखा जाए तो यह वहाँ पे आपको एक साल का one lakh eighty one thousand जो हम लोग दो लाख के नियर बाय कंसिडर कर सकते हैं और टू ईयर्स का ऑल टुगेदर फोर लाख के पास पहुंच जाएगा। अगर कॉलेज की हिस्ट्री देखा जाए तो ये नाइनटीन हंड्रेड एंड एट्टी वन का कॉलेज है, काफ़ी पुराना कॉलेज है। और यहाँ पे faculties है, faculties भी काफ़ी वेल रिनाउंड है। तो चलते देख लेते हैं हम लोग कौन कौन से faculties यहाँ पे हैं और किस टाइप के एजुकेशन कैरी करती है उनके साथ में। सो यहाँ पे faculties के लिए देखा जाए तो faculties का यहाँ पे कंप्लीट डिटेल दिया हुआ है। जो डायरेक्टर है वो श्री डॉक्टर जयश्री भाके जी है, जिन जिन्होंने P H D, M Phil, M com इनका एजुकेशन और ये यहाँ पे सारे काफ़ी सारे faculties के कंप्लीट डिटेल्स दिए हुए हैं उनके एजुकेशन के साथ साथ में। सो हम लोग ये कह सकते हैं कि हाँ, जो यहाँ पे faculties है वो काफ़ी अच्छी है एजुकेशन वाइज। सो जो यहाँ पे पढ़ाया जाता होगा, यहाँ पे एजुकेशन जो प्रोवाइड किया जाता होगा वो भी काफ़ी अच्छा होगा। सो हम लोग अब देख लेते हैं कि कॉलेज में कौन कौन से infrastructure प्रोवाइड करता है। जैसे यहाँ पे आईटी फैसिलिटीज़ है, that is IT labs वगैरह होती होगी, then library facilities, auditorium, classrooms, then Chetana research and investors lab means R and D R and D का उनके पास में अलग से सेक्शंस भी हैं जहाँ पे आप लोग रिसर्च और आप पेटेंट्स वगैरह जो भी रहता है वो सारा आप फाइल कर सकते हो या फिर इस तरीके के आपका अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिल सकती है। सो बात करते हैं सबसे मेन सेक्शन की जो कि होता है रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट। हम लोग कोई भी MBA करने जाते हैं तो सबसे पहले माइंड में यही क्वेश्चन आता है कि ये कॉलेज कितना अच्छा रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट प्रोवाइड करता है। जैसे कि आपने fees देख चुके हो ओपन कैटेगरी के लिए ऑल टुगेदर टू ईयर्स का टेन्योर के लिए फोर लाख का fees गया हुआ है। सो उसका अगर हम लोग placement वाइज देखा जाए कि अगर फोर लाख पे करने के बाद में आपको कितना रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट मिलता है तो वो हम लोग एक बार देख लेते हैं कि कॉलेज क्या फिगर यहाँ पे शो करता है, क्या स्टेटिस्टिक्स है। तो यहाँ पे बताया गया है कि आपको जितने भी जाने माने अपने सेक्टर्स है, F M C G sector है, आईटी सेक्टर है, कंसल्टिंग है, देन मैन्युफैक्चरिंग है। सो ये सारे सेक्टर से यहाँ पे कंपनीज आती है और उनके रिक्रूटर्स ऑल ओवर द वर्ल्ड है। सो, अगर हम लोग देखते हैं यहाँ पे एवरेज पैकेज और हाईएस्ट पैकेज का, तो एवरेज पैकेज एक कॉलेज क्लेम करता है 5.5 लाख और हाईएस्ट पैकेज का क्लेम करता है 10.7 लाख। जो इनका इनका जो नाम, इनका जो ब्रांड वैल्यू है उससे थोड़ा सा कम है ये पैकेज, बट अगर हम लोग ऑल टुगेदर देखा जाए तो वो रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट के पर्सपेक्टिव से काफ़ी अच्छा है। आपको 4 लाख पे करना है open, that too open category के स्टूडेंट्स को, और यहाँ पे 5.5 लाख का आपको एवरेज पैकेज शो कर रहा है। तो हम इसे 5 लाख के अराउंड समझ सकते हैं कि हाँ यहाँ पे 5 लाख के एटलीस्ट आपको मिल ही जाएगा एवरेज पैकेज। लीस्ट पैकेज यहाँ पे नहीं दिया हुआ है, यहाँ पे हाईएस्ट पैकेज दिया हुआ है 10.7, और साथ ही साथ यहाँ पे आपको इनके जो रिक्रूटर्स हैं इतने सालों के वो सारे आपको दिए हुए हैं। यहाँ पे Pepe Jeans London, then Parle Agro, then H S B C, H T Media Solutions, then P V R Cinema, Radio City, I C I C I Bank, ये सारे जो ब्रांड रिक्रूटर्स हैं यहाँ पे वो सारे भी यहाँ पे जे पी मॉर्गन, सो इस तरीके से सारे यहाँ पे नाम दिए हुए हैं कि कौन कौन से इनके पास में रिक्रूटर्स है। यहाँ पे आपको एक रिडायरेक्ट एक लिंक भी दी रखी है कि जो अभी लेटेस्ट आप सर्कुलर आया हुआ है, जो कि मैंने आपके, जिसके लिए मैंने एक अलग से ही वीडियो बनाया हूँ, आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो। ये सर्कुलर को मैं फिर से यहाँ पे डिस्क्लोज कर देता हूँ कि हाँ दोस्तों, इतने साल इतने समय से आप जो वेट कर रहे हो कि कैप राउंड्स कब शुरू होंगे, तो कैप राउंड्स के बारे में नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन भी आ चुका है, जो कि उसमें क्लियरली बताया गया है कि जो 28 मार्च को जो रिजल्ट अनाउंस हुआ था उसके बाद में जो कैप राउंड की जो प्रोसीजर थी वो पेंडिंग थी, एडमिशन्स की प्रोसीजर पेंडिंग थी, तो वो अब जाके शुरू होने वाली है। और वो सेकेंड वीक ऑफ अक्टूबर से आपका रजिस्ट्रेशन और जो भी आपका डॉक्यूमेंटेशन का है वो सारा आपका प्रोसीजर शुरू होगा और उसके बाद में कैप राउंड्स होके फिर आपका एडमिशन होगा। सो इसके बारे में मैं अलग से फिर से एक वीडियो बना दूंगा और ऑलरेडी मैं एक वीडियो बना चुका बना चुका हूँ वन वीक पहले, आप चैनल पे जाके देख सकते हो। और साथ ही साथ मैं वापस से और एक वीडियो बना दूंगा जिसके अंदर स्पेसिफिकली जो डॉक्यूमेंट्स के रिलेटेड रहेगा। सो ओवरऑल देखा जाए तो अब डिसीजन आप पे है, मैंने तो सारा डिटेल्स आपसे डिस्कस कर दिए, तो जाते जाते चैनल को Subscribe कर दीजिएगा।